ये कोड मैंने यहाँ से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद ये मैं अपनी वेबसाइट पे गई header डॉट पी एच पी पे। इस कोड को मैंने यहाँ पेस्ट किया, फाइल को अपडेट किया। फाइल अपडेट होने के बाद मैं वापस AdSense में जाती हूँ, I have place the code और साइट को वेरीफाई करती हूँ। अभी मेरे पास एरर आ रहा है Couldn't verifyyyoursite. अगर आपके पास भी ऐसा ही एरर आ रहा है, अगर आप अपने ब्लॉग को google AdSense से कनेक्ट करते हैं और आपकी site verify नहीं होती है, तो आज इसका सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। इसे आप ओके कर दीजिए, इसे आप कैंसिल कर दीजिए। कैंसिल करने के बाद आप यहाँ से इस साइट को डिलीट कर दीजिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कैसे आप अपने ब्लॉग को सही तरीके से google AdSense से कनेक्ट कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, हमारा कोड सही तरीके से पेस्ट नहीं होता है, कभी कुछ टेक्निकल इश्यूज हमारे ब्लॉग पे होते हैं जिस तर, जिसके कारण google AdSense के क्रॉलर हमारे ब्लॉग में वो कोड को वेरीफाई नहीं कर पाते। इससे आपकी वेबसाइट google AdSense से वेरीफाई नहीं होती है और कई बार अगर वेरीफाई होती भी है तो भी आपको बाद में साइट अनअवेलेबल का एरर आ जाता है और आपकी ब्लॉग और, और आपका ब्लॉग google AdSense से अप्रूव्ड नहीं होता। तो इन सब का सॉल्यूशन मैं आज आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, आपको अपने google AdSense अकाउंट में आ जाना है। आप देखेंगे ये मेरा एक google AdSense अकाउंट है। अगर मैं इसकी साइट पे जाती हूँ तो यहाँ पर आपको एक भी साइट नहीं दिखेगी। ये एक बिल्कुल ही ब्लैंक google AdSense का अकाउंट है। अगर आपको नहीं पता कि google AdSense का अकाउंट कैसे बनाना है और इसको अप्रूव्ड कैसे कराना है, तो वो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। ये देखिए, ये मेरा एक यूट्यूब चैनल है डिजिटल मेघा। यहाँ पर मैंने एक वीडियो बनाई हुई थी कैसे आप 30 मिनट के अंदर अपना google AdSense के डैशबोर्ड को एक्टिव करा सकते हैं। ये मेथड अगर आप देखेंगे तो 30 मिनट के अंदर अंदर या 1 से 2 घंटे के अंदर अंदर आपके पास भी एक ऐसा डैशबोर्ड होगा, आपके पास भी google AdSense का एक ऐसा डैशबोर्ड होगा। अब इस डैशबोर्ड में मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपनी साइट कैसे कनेक्ट करनी है जिससे आपकी साइट जो है वो वेरीफाई हो जाए। तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप उस डैशबोर्ड में चले जाइए जिस वर्डप्रेस वेबसाइट को आपको वेरीफाई करना है। तो देखेंगे कि ये एक साइट है जिसके बारे में आपको बता रही थी, ये एक वेबसाइट है, इसे हम google AdSense से कनेक्ट करना बताएंगे। हम आपको बताएंगे कैसे आप google AdSense से अपनी इस साइट को वेरीफाई करा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर मैंने अपीयरेंस में आ जाइए और थीम फाइल एडिटर में आ जाइए। यहाँ पर मैंने अभी आपके सामने कोड पेस्ट किया था जो वेरीफाई नहीं हो रहा था। ये देखिए, थीम हेडर में आ जाइए। थीम हेडर में आने के बाद ये जो मैंने अभी आपके सामने कोड पेस्ट किया था, मैं अभी इसे हटा देती हूँ। ये कोड मैंने आपके सामने हटा दिया।
इसके बाद अगर आपके पास ads txt की फाइल है, ये देखेंगे ads txt की प्लगइन है, यहाँ पर भी कुछ कोड होते हैं, आप इसे भी डिलीट कर दीजिए। अगर आपने नहीं इंस्टॉल की थी तो कोई बात नहीं, इसे भी हम सेव चेंज पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, देखिए प्लगइन में जाइए, इंस्टॉल प्लगइन में जाइए, इंस्टॉल प्लगइन में चेक करिए, अगर आपके पास ads txt manager की प्लगइन है तो ये आपको सेटिंग में दिख जाएगी। सेटिंग में जाना है और ads txt में जाना है। यहाँ पर अगर कोड है तो उसे अभी डिलीट कर दीजिए, और अगर ये प्लगइन इंस्टॉल नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको इंस्टॉल प्लगइन में जाना है, आपको ऐड न्यू प्लगइन में जाना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है ads txt manager, और ये जो प्लगइन है ना, इसको आप क्या करेंगे, इंस्टॉल करके एक्टिव कर लेंगे। ठीक है, तो आपके पास भी ये प्लगइन आ जाएगी, तो इस प्लगइन को आप एक्टिव कर लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आप आ जाइए डैशबोर्ड में। अब हम आपको बताएंगे कि ये साइट हम google AdSense से कैसे अप्रूव्ड कराते हैं। अप्रूव्ड मतलब अभी हम वेरीफाइड कराते हैं। ये एक डेमो साइट है, ये google AdSense से अप्रूव्ड नहीं होगी क्योंकि इसमें अभी आर्टिकल पब्लिश है ही नहीं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अपने ब्लॉग साइट को google AdSense से वेरीफाई कराना। ठीक है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर कैशे में आ जाइए और पर्ज ऑल कैशे कर दीजिए। फिर से आ जाइए और पर्ज ऑल कैशे कर दीजिए। ठीक है, अब क्या करना है, आप इस डोमेन को कॉपी करिए। ये हमने इस डोमेन को कॉपी कर लिया, ये है हमारा एग्जैक्टली डोमेन। इस डोमेन को हमने यहाँ से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद हम जाएंगे अपने AdSense अकाउंट में। कॉपी करने इसके बाद आएंगे हम अपने AdSense अकाउंट में। यहाँ पर आना है हमें साइट में, यहाँ पर आना है न्यू साइट में, और यहाँ पर हम करेंगे इसे पेस्ट। और इसके बाद आप ये HTTPS हटा दीजिए, ये है आपके साइट का डोमेन। तो आपका जो भी साइट का डोमेन है वहाँ पे लिख दीजिए और इसे सेव पर क्लिक कर दीजिए। अब इसके बाद देखेंगे कि आपके पास ये कोड आता है, इस कोड को कॉपी करिए और आप जाएंगे वापस आपके डैशबोर्ड में। अब वापस आ जाइए आपके डैशबोर्ड में, यहाँ पर आना है अपीयरेंस में, अपीयरेंस में आना है थीम फाइल एडिटर में। थीम फाइल एडिटर में आने के बाद आपको आना है हेडर डॉट पी एच पी में, ये थीम हेडर दिख रहा होगा हेडर डॉट पी एच पी में। यहाँ पे आप देखेंगे कि फोर्टीन्थ नंबर पे हेड टैग है, ओपन हेड टैग, और एटीन्थ नंबर पे क्लोज हेड टैग। तो ये जो फोर्टीन नंबर पे ओपन हेड टैग है ना, यहाँ पर एंटर करना है और उस कोड को पेस्ट कर देना है और यहाँ पर फाइल को अपडेट कर देना है। ये देखिए आपकी फाइल अपडेट हो गई। इसके बाद आपको क्या करना है, आप वापस आ जाइए AdSense में। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ads txt का स्पिनेट, इसे भी कॉपी कर लीजिए। ये हमने कॉपी किया और इसके बाद वापस आप डैशबोर्ड में आइए और यहाँ पर सेटिंग में आइए। सेटिंग में आने के बाद ads txt की आ, सेटिंग में आ जाइए, जो अभी हमने आपको प्लगइन इंस्टॉल करना बताया था।
यहाँ पर आने के बाद आप इस कोड को भी पेस्ट कर दीजिए और यहाँ पर सेव कर दीजिए। ये देखिए, ये भी सेव हो गया। एक बार आप चेक कर लीजिए, आप चेक कर, एक बार आप यहाँ से कॉपी करिए और वापस से एक बार चेक कर लीजिए, ये प्रॉपर है। ठीक है, ये हो गया। अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली वापस आपके AdSense में जाना है और यहाँ पर लिखना है I have publish ad dot T S T file, यहाँ पर आना है और I have place the code. ठीक है, और इसके बाद अब आपको वेरीफाई करना है। आप देखेंगे कि आपकी साइट जो है वो वेरीफाई हो गई है, your site is verified. आप नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद ये रिक्वेस्ट रिव्यू दिख रहा है, आप रिक्वेस्ट रिव्यू पर क्लिक कर दीजिए। आप देखेंगे कि आपकी साइट जो है वो AdSense के लिए चली गई है। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपको वही डोमेन दिख रहा है, इसके बाद आपको गेटिंग रेडी दिख रहा है और ad dot T X T file अभी फाउंड नहीं हो रही है। कुछ केसेस में क्या होगा कि यहाँ पर तुरंत अपडेट नहीं होगा, तो आप चाहें तो आप एक दिन रुक सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि जब हम अपना कोड प्लेस करते हैं तो ठीक है, जब हम ad dot T X T में जाके ad dot T X T की फाइल अपडेट करते हैं ना, तो वो कभी-कभी तुरंत अपडेट नहीं होती है। मे बी शायद आपको एक घंटा लग सकता है, दो घंटा लग सकता है, पूरे के पूरे 48 घंटे भी लग सकते हैं। तो कुछ केसेस में तुरंत हो जाएगा, कुछ केसेस में थोड़ा टाइम लग सकता है। लेकिन अगर आपका कोड वेरीफाई नहीं हो रहा है google AdSense से, तो आपको सबसे पहली बात तो यही करनी है कि पहले तो जो मैंने आपको प्रोसेस बताई है वो वहाँ से डिलीट कर दीजिए सारे कोड्स एंड साइट। यहाँ पे वापस से कोड प्लेस करिए। कोड प्लेस करने के बाद आप प्लगइन सेक्शन में जाके ad dot T X T की प्लगइन को इंस्टॉल करिए और ad dot T X T में आप ad dot T x T का कोड भी अपडेट करिए। कोड अपडेट हो जाएगा तो आपकी साइट भी वेरीफाई हो जाएगी। तो यही प्रोसेस है जिस तो यही एक प्रोसेस है जिससे आप अपने ब्लॉग के यूआरएल को google AdSense अकाउंट से वेरीफाई कर सकते हैं। अगर आपको ये मेरी वीडियो यूजफुल लगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ब्लॉगिंग से रिलेटेड यहाँ पर बहुत सारी यूजफुल इन्फॉर्मेशन आने वाली है। Thank you.